नमस्कार मित्रों, मैं हकीम नवीन दत्ता आपका अपने YouTube channel BABA Hakeem Draba wale में आप सबका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। मित्रों, कल हमने ज्वरों की उत्पत्ति का कारण आध्यात्मिक दृष्टिकोण से देखा। वेद ज्वरों की उत्पत्ति में के कारण का क्या कारण बताता है, किन कारणों से संसार के अंदर ज्वरों की उत्पत्ति हुई, ज्वरों का आगमन हुआ, मनुष्यों में जो जो उद्भव प्रकट हुए, जो मनुष्यों में पाए गए वो ज्वर कहलाए, जो अन्य पशुओं में कहलाए गए जैसे पातक, अभिताप, हाथियों में पातक, घोड़ों में अभिताप। इस प्रकार मैंने जो संक्षेप पूर्ण आपसे वार्तालापता की। तो मित्रों, विभिन्न प्रकार के ज्वरों का ज्ञान और उनकी चिकित्सा नामक इस श्रृंखला के धारावाहिक तीन का आज हम श्री गणेश करने वाले हैं। आज का टॉपिक पिछले जो हमने दो भाग बनाए उसी क्रम को आगे ले जाते हुए हम बना रहे हैं। तो बंधुओं, आप क्या करें कि आज का एपिसोड मेरा ध्यान से सुनें, देखें। इससे पूर्व कि मैं अपने विषय को आगे ले जाऊँ, सभी पुराने मित्रों से मेरा निवेदन है कि मेरी वीडियो को लाइक करें। जो मित्र मेरे चैनल को प्रतः यानी पहली बार देख रहे हैं, उनसे भी मेरा निवेदन है कि मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन वाली घंटी को जरूर दबाएँ ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो मित्रों, आज हम बात करेंगे ज्वरों का साधारण स्वरूप क्या होता है। ध्यान से सुनिएगा, बहुत गंभीर वाला विषय है। जिस रोग में शरीर गर्म होता है, शरीर में दर्द होता है, उसे ही ज्वर कहते हैं। आम बोलचाल में भाषा में इसे बुखार और अंग्रेजी में इसको फीवर कहा जाता है। फीवर हिकमत की भाषा में यूनानी लोग इसे तप कहते हैं और संस्कृत में ज्वर कहते हैं। शास्त्रों के अनुसार ज्वरों के लक्षण इस प्रकार हैं, ध्यान से सुनिएगा बंधुओं। तो मित्रों, इसमें एक संस्कृत का श्लोक है, सर्वधीरोदोसनातपाः सर्वग्रहम तथा युगपते रोगचे ना जवरो व्याविदिश्यते। व्याविदिश्यते, ये एक संस्कृत का श्लोक है। अब इसका हम जो अनुवाद इस प्रकार से है, कि जिस रोग में पसीना ना आए, शरीर बहुत गर्म और सारे शरीर में दर्द और जकड़न सी हो, उसे जवर कहते हैं। जवर के साधारण लक्षण यही हैं कि लक्षण में भेद में जवर बहुत किस्म का होता है, किंतु चिकित्सीय सुविधाओं के दृष्टिकोण से मुख्यतः और आयुर्वेद के दृष्टिकोण से मुख्यतः जवर आठ प्रकार का माना गया है। अब हम जो है इन आठ प्रकार के जबरों का नाम लेंगे कि आठ प्रकार के जबर क्या है। सबसे पहले वात जबर, पित्त जबर, कफ जबर, वात पित्त जबर, पित्त कफ जबर, वात कफ जबर, स्नापत जबर और अंत में आगंतुक जबर। आयुर्वेद में सभी रोगों का होना वात, पित्त और कफ के कुपित होने से ही बतलाया गया है। बंधुओं, जो भी जितने भी प्रकार हम वास्तव में किसी रोग का इलाज नहीं करते, हम वात पित्त कफ के जो इनबैलेंस है उसी को हम बैलेंस में लाते हैं। आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धति के अनुसार ये एक समर्थनीय विषय है, बात है बंधुओं, इस चीज को आप निश्चय ही स्मरण रखिएगा। तो आगे चलते हुए वात पित्त और कफ के कुपित होने पे मनुष्य को अपथ्य सेवन बतलाया गया है और अर्थात हम लोग उचित रूप से आहार विहार ना करने के से उपरोक्त वात आदि दोषों को कुपित होते हैं, उसे कुपित होकर नाना प्रकार के आदान प्रदान में स्पष्ट बताया जाता है। जैसे रोग बनाते हम खुद ही हैं, क्योंकि हम खाते समय पथ अपथ, ऋतु, समय, काल, इन चीजों को हम नहीं जानते। अज्ञानतावश हम कुछ उल्टा सीधा सिल्टा ऐसा कर लेते हैं जो हमें नुकसान देता है। मान लीजिए ये बात इस उदाहरण से आपको समझ आएगी कि एक ड्राइवर, जो पुराना ड्राइवर है, वो यदि वाहन चलाता है तो उसको पता होता है कि वाहन में गियर कब लगाना है, कहाँ उसको क्या कंट्रोल करना है। तो एक जो नया आदमी सीखता है तो वो उल्टा सीधा संचालन करने से या तो अपने को क्षति पहुंचाता है या फिर वाहन को क्षति पहुंचाता है। यही प्रकार है कि आजकल के समय में शरीर को किस प्रकार संचालन किया जाए ये कोई नहीं जानता, बहुत कम ही लोग जानते हैं। खान पान का कोई डिसिप्लिन नहीं है, कोई नियमों कोई अनुशासन नहीं है, जिस कारण हम जाने अनजाने में या तो खुद को क्षति पहुंचाते हैं या कई रोगों को न्योता देते हैं। बंधुओं, इस चीज को ध्यान रखें, क्योंकि कम से कम खाने पीने पे निरंतर रखें, क्या कौन सी ऋतु में खाना है, क्या कौन से समय खाना है, ये इस चीज को ध्यान रखें। तो इस पे एक संस्कृत का श्लोक मैं आपको और बताऊंगा, तभी जाके आपको क्लियर होगा, उस फिर उसका अनुवाद भी करेंगे हम।
तो बंधुओं, ये श्लोक है सर्वोषेमवरोगणाः निधानम कुपिता मलाः तत्कुपोतय तु प्रकतो विधाहित सर्वेनम। अब इसका मतलब है कि नाना प्रकार के अहित सेवन करने से इसका अर्थात है वात दोष कुपित होते हैं। इन तीनों में कुपित होने पर सारे रोग होते हैं, अतः सदा अहित सेवन से बचना चाहिए, जो मैंने आपको पीछे कहा। अब इसके दूसरे श्लोक में क्या लिखा है, इसको भी ध्यान से सुनिए। अब इसके आगे एक श्लोक संस्कृत का आता है, कारलात कर्मणाः योगना हीन मिथ्यति मात्र का सायापक योग्य विज्ञानो रोग आरोग्य कारणम। अर्थात काल, अर्थ, कर्म, इनका हीन योग, मिथ्या योग और अति योग से ही रोगों का कारण है। इससे उचित योग से ही आरोग्य का कारण है। यानी मैंने पहले बोला काल, समय, परिस्थिति में ही के अनुसार ही रोगों की उत्पत्ति होती है। कौन सी ऋतु में क्या खाना, क्या योग करना, ये भी एक जो है रोगों से इसी के कारण रोग उत्पन्न होते हैं और ठीक कर्म उसको करने से आरोग्य की प्राप्ति होती है, ये भी एक कारण है बंधुओं। इसके आगे एक श्लोक आता है, उसको भी ध्यान से सुनिए। काल बुद्धि निंद्रा यानी योग्य मिथ्या ना चति चाह द्रव्य शरणम द्रव्यनाह त्रिबंधो हेतु संग्रह। अर्थात काल, बुद्धि और इंद्रियों के विषय में मिथ्या योग, अयोग और अति योग, ये तीनों शारीरिक और मानसिक रोगों के कारण होते हैं बंधुओं। हर चीज और देश, काल, प्रकृति, अभूति के विरुद्ध खाना पीना, डोलना फिरना या काम करना, संयोग और संयोग वृद्ध संयोग वृद्ध पदार्थों का तलिका करना, खाना, और जैसे दूध या मछली, दही, मूली खाना संयोग विरुद्ध भोजन है। यानी दूध के साथ मछली, मूली के साथ दही खाना, ये संयोग के विरुद्ध है। ये नाना वात रोगों को उत्पन्न करते हैं। दूध और मछली चर्म रोगों को उत्पन्न होता है। तो ये भी चीज देखिए, भोजन करते समय बेसमय जब चाहे खा लेना, यानी बिना समय खा लेना, ये भी अच्छी बात है। कभी कम खा लेना, कभी ज्यादा खा लेना, अपनी पाचन शक्ति से अधिक खा लेना, बिना भूखा भूख लगने खाना, एक भोजन के बिना पचे दूसरे भोजन को करना, भूख लगने पर ना खाना, अपनी ताकत से अधिक श्रम करना, अत्यधिक स्त्री प्रसंग करना, अथा तथा प्रभात समय में स्त्री प्रसंग करना, तेज धूप में घूमना, वैशाली या बदबूदार हवा में घूमना, पर्यावरण का ध्यान रखें, प्रदूषण से बचना, वर्षा काल में भीगना, कहीं चलकर आते समय शरीर में गर्मी से स्नान कर डालना, स्त्री प्रसंग अथवा मेहनत करना, तत्काल ही स्नान कर लेना, ऐसे उदाहरण और सभी मिथ्या आहार विहार करना शामिल होते हैं बंधुओं। और इसके साथ मैं आपको एक चीज और बता दूँ कि मिथ्या आहार विहारों के कारण ही वात, पित्त और कफ तीनों दोष कुपित होते हैं और जवर तथा अन्य रोगों को भी पैदा ये करते हैं बंधुओं। ये एक ध्यान रखने वाली बात है। मिथ्या आहार व्यवहार शरीर के संचालन यानी ब्लडी सिस्टम को बिगाड़ देती है। यहाँ तक कि अन्य को पचाने वाली ये जो कार्य प्रणाली है, सिस्टम है, जिस पर सारे शरीर का दारोमदार होता है बंधुओं, उससे भी बिगाड़ देती है। एक के बिगड़ने से संशय रोगों की रह जाती है और तथा दूसरे के बिगड़ने पर सभी रोग जो हैं जड़ मलारुद्ध अर्थात कब्ज होने होने लगता है। आंतों में जितने समय तक मल रहना चाहिए उससे अधिक समय तक अगर मल रुका रहता है तो उसे मलारोध यानी कब्ज, आंतों की शीतलता शीतल होने लगती है तथा असली जो रोग मल का रुकना, जो मल का रुकना कब्ज है, इसी प्रकार अनेक रोगों की उत्पत्ति करता है। मित्रों, एक कहावत है कि हासे दा मुंड लड़ाई ते बीमारियाँ दा मुंड कब्ज। यह पंजाबी में कहा जाता है कि जो लड़ाई का जो कारण होता है वो हंसा होता है। हंसने के उपरांत हमेशा लड़ाई होती है और अनेक बीमारियों का कारण मात्र कब्ज होता है। इस चीज को बंधुओं आप ध्यान रखें। सिर के रोग हो, के कारण होते हैं, हृदय तक पहुँचता है, मल शूल अत्याधिक हृदय रोग बनाता है। हार्ट अटैक का भी एक कारण जो है ये कब्ज होता है। तो हृदय रोग बनाता है। आंतों का बिगड़ा हुआ रस खून में मिलकर सारे शरीर को गड़िया और उसमें भर देते हैं। हवायु चल मन की चाल जो है मंद हो जाती है। शरीर के अंदर ट्रांसपोर्ट का काम यह हवा करती है। मैंने पिछले एपिसोड में बनाया, उस ट्रांसपोर्ट रूट ही आपका ब्लॉक हो जाता है, क्योंकि वायु से ही ठेल कर निकलती हुई हवा जो है पूरे शरीर में द्रव्य और रक्त का संचार होता है होता है। और मतलब यह है कि आंतों का जो दोष से समस्त बीमारियाँ पैदा होती हैं, इन्हीं के नाम से मस्तक रोग, हृदय रोग, नेत्र रोग जो है मालगंड प्रभुति जो है रोग है ये उत्पन्न होते हैं। मित्रों, आज के एपिसोड में बस इतना ही। मेरी एक बात याद रखें कि संसार में सबसे बड़े तीन सुख होते हैं। मैं एक वैद्य के अनुभव से आपको बताता हूँ कि संसार के अंदर तीन सुख वही आदमी है जिसको तीन सुख प्राप्त हैं। सबसे पहले जिसके सर पे कोई ऋण नहीं, वो सबसे बड़ा भाग्यशाली है। दूसरा वो आदमी जिसका पेट प्रॉपर साफ़ होता हो। सबसे सुखी व्यक्ति संसार के मात्र ये दोनों ही व्यक्ति हैं। इससे अतिरिक्त कोई और सुखी नहीं, इससे बड़ा कुछ सुख का अनुभव नहीं। एक तो आपके सर पे अगर ऋण नहीं होना चाहिए, दूसरा आपका पेट जो है प्रॉपर साफ़ होना चाहिए। यदि ये दो चीज़ें आपके अंदर हैं तो मेरी नज़र में संसार के सबसे बड़े सुखी व्यक्ति मात्र आप ही हैं। तो मित्रों, मैंने बता दिया कि कौन कौन से गलत कामों करने से कौन कौन से रोगों की उत्पत्ति होती है। आज समय चलना, फिरना, खाना, पीना, डोलना, ऋतुओं के विरुद्ध भोजन करना, जब भूख लगे तो कम खाना, जब नहीं लगे तो खाना। मतलब ज़िंदगी के अंदर अगर आपको जीना है तो आपके हर चीज़ के अंदर डिसिप्लिन होना चाहिए, चाहे वो खाने का डिसिप्लिन हो, चाहे आपको वाणी का डिसिप्लिन हो। मिथ्या हवार व्यवहार भी एक गलत कार्य है। जो आप हो, जो आपके अंदर सही प्रॉपर्टीज़ हैं, वही आपको सामने आनी चाहिए बंधुओं। तो मेरी आज की वीडियो बहुत ही लाभान्वित है, इससे आपको बहुत सा लाभ होगा। भाग चार में मिलेंगे किसी महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। तब तक मित्रों अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय आयुर्वेद।